से यही काईस कैसे आपसलोगा है होब कि आपसलोगे बहुत चेह एचांगी सवाज की स्वीडियो के अंदर देखने वाले अपन कुछ और नाए टूल्स जो की बहुत इंपोर्टेंट है फोटोशॉप के अंदर फोटो एडिटिंग के लिए प्लस फोटो मैनिपलेशन के लिए और ग्राफिक डिजाइन की बात की जाए यानकी जो पोस्टर बैनर डिजाइन्स होते हैं उनके अंदर यह थोड़े बहुत काम आते हैं बट यस अच्छे लगते हैं ठीक है सब्सक्राइब करते हैं सबसे पहला है आपके पास में spot healing brush tool यह simply आपका जो spot है कोई आपको ऐसा लग रहा कि यह अलग से धब्बा देख रहा है वह आकर आपको वहां से हटाना है यानि कि रिमूफ करना है सो आप इसको और आप से रिमूफ कर सकते हो सब्सक्राइब करना है सो अब यहां पर यह वाला जो है इसको मेरे को सब्सक्राइब करना है सो इसको रिमूफ करने के लिए simple है आपको यहां पर content aware पर जाना है यहां पर इसका size जो भी रखना चाहिए size spacing hardness यह सब मैंने आपको पहले ही बता दिया है ठीक है फिर आते आपक मोड यह मोड क्या है मोड यहां पर भी है बहुत सारे मोड होते हैं बहुत अच्छे अच्छे मोड होते हैं कैसे काम करते हैं वो जब आपन आगे देखेंगे blend मोड वाली class में but right now अभी अपन इसको मोड को हटा देते हैं फिर आता content aware content aware से इसका मतलब है आपका जो भी healing कर कर आई यह suppose जैसे कि यह वाली यह जो ब्लैक सबस्पॉट है मैं अच्छा नहीं लग रहा है ठीक है मैं simply यह लिया और इसके उपर simply brush कर दिया इसका आजबस का जो content है उसको use करके यह अराम से उसको heal कर देता है ठीक है content aware in the sense आजबस का जो भी content है उसको heal करके मलब कि इसको उससे inspire होके यह उसको heal कर ठीक है सो यह होता है content aware ठीक है इसको मैं अभी control that control that ठीक है फिर आज है create texture यह अगर आपको texture आपको लग रहा है जैसे कोई fabric का है उसके ओपर अगर आपको कुछ करना है तो आप create texture पर जाके कर सकते तो fabric यहां पर यहां पर यह बिल्कुल यह बना पाएगा जैसे अगर मैं यहां पर बना हूं यह नहीं बना पाएगा यह simply कहीं न कहीं से दर दर से उठा करने की कोशिश करेगा but yes water water में कोई texture होता नहीं है तो इस यह एकदम कुछ इस तरीके का bloody effect देता है ठीक है फिर आता है next proximity match in the sense यह जो proximity जो यानि कि यह simply जो आपकी photo exact photo को उठा उठा कर डालता है content aware गलत मलब की एक अलग चीज़ पर चलता है अगर आपको इस पर नहीं बनाना है एक नहीं layer पर आप देख पाएं कि यह सही हो रहा है कि नहीं आप यहां से कर सकते हो यह करता हूं मैं और यह मैंने करके अब इसने फिल भी कर दिया लेकिंग यह अलग layer पर सो अगर आपको अलग layer पर बनाना तो आप इसको अराम से बना सकते हैं ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं फिर आता है healing brush tool यह अभी तक देख रहे हैं मैं spot healing बड़ आपको healing brush tool यानिकी spot यानिकी एक जगह पर healing brush tool okay alt करके आपको यहां पर healing brush tool का यूज़ करना होता है कैसे अभी दिखें सब्सक्राइब को यहां से यह जो texture है यहां पर भी डाल लें तो simply आप इसको alt प्रेस करके यहां से इसको बता दीजी कि यह वाला ही चीज उठानी है अब यहां पर लाके आप इसको simply इस तरीके से ड्रै करेंगे तो यह आजपास का जो texture है उसके साथ में maintain जबकि यह वाला dark है बट वेरेस यह वाला इस तरफ का जो water वो light है तो उसने उससे हिसाब से जो इसको ढालते हुए एक दो मंचे से किया है अब यहां पर करके देखता हूं dark area उठाया light प create करते हैं वो सो वपन आगे देखेंगे ठीक है आगे बढ़ता है फिर आगे अपने पास में आता है patch tool patch tool in the sense अगर आपको कोई चीज आपको कोई ऐसा अगर है कि यह patch सही नहीं है तो आप ऐसा कर सकते हैं जैसे यह वाला area मेरे को यहां से यह वाला area हटा के इसकी जगह पर करना है यह वाला area so अगर आप इसको click करके drag करेंगे इस तरफ को so यहां पर वो उस हिसाब से जो आजपास के texture को match करते वो कुछ इस तरीके का design करेगा but इसमें texture नहीं दे पाता because यह simply copy paste करता है ठीक है control z और इसके बाद में आपके बाद में जो आपके बाद में इक और सीज होती है control दी करता हूँ एक बाद यह अभी अपने source क्यों use किया था क्योंकि अपने को यह वाला patch हटा कि यहां पे लाना था यह destination यूज करोगे तब आपको simply यह patch उठाके यहां पे डाल देना है ठीक है see this same काम किया है बट अपने इसको उल्टा किया था और यह पहले source के यूज करके किया लेकिन आप test addition का यूज करके ठीक है आपको यह जो चीज है content aware मैंने बताया क्या होता है content aware simply जो अगर आपको आसपास का content उससे aware होके यानिकि उसको match करके जो है कुछ create करना है ठीक है यहां पर remove tool यानिकि आपको यह simply यह जो patch है इसको यहां से इस तरफ लेकिया ठीक है आसपास की कुछ चीज़ों को इस्तमाल करके यह simply वह वहां से आराम सब्सको करता है ठीक है वहां से इसने आटा दिया अब क्या किया उसने यहां से आसपास में से content लेकि वहां तो fill कर दिया लेकिन वहां जो patch था वो यहां पर लाके छोड़ दिया अगर आपको एक patch को इधर से उदर लाना है तो आप यहां से use कर सकते हो चलिए आगे बढ़ते हैं फिर यहां पर आपके पास में आता है red eye tool यह जो है red eye tool यह अगर आप नहीं देखा होगा आप जब भी photo click कर रहे होते हैं ठीक है रात के समय में तब यह जाहतर होता है ठीक है तो इस red eye को हटाने के लिए red eye tool यहां पर यहां पर यहां पर एक red color का बना के दिखा दूँ आपको यह मैं एक red color डाला ठीक है अब अगर मैं red eye tool बजा के इसको select करूँगा आप देखिएगा यह red color थोड़ा कम हो जाएगा finding red eye see this red color काम हुआ क्यों क्योंकि अब red eye tool क्या करता है simply जो red उनको वहां से हटाता है ठीक है और यह अपना AI यूज़ करता है ठीक है इसी दिए इसने पूरा नहीं हटाया बट जब आप आई पर कर रहे होता है तो AI समझ जाता है यह एक आई है तो यह पूरा red को हटा देता है